दही में दो चीज़ें मिक्स करके आपको मेरे बताए हुए इस तरीके से अपने चेहरे पे सिर्फ़ पाँच मिनट के लिए मसाज करनी है। कितने भी चेहरे के ऊपर पुरानी से पुरानी झाइयाँ, दाग धब्बे, कितनी भी पिगमेंटेशन आपको क्यों ना हो, सारी आपकी जो दाग धब्बे हैं, कालापन है, ये बिल्कुल साफ़ हो जाता है। आपका चेहरा बिल्कुल एकदम ट्यूबलाइट की तरह चमकेगा, ग्लो करेगा। सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों के मौसम में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा फटती है। तो बस जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ तो इस सर्दी में आपका स्किन जो है ना बिल्कुल भी नहीं फटेगी, बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा आपका चेहरा, बल्कि आप कहीं पर भी जाओगे ना, कोई शादी है, पार्टी है, फ़ंक्शन है, हर कोई आपसे पूछता रह जाएगा कि चेहरे पे लगाती क्या हो। तो मेरा ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करना और बाकी इसी तरह के और भी अच्छे वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि क्या आपको दही में ऐसा ऐड करना है जिससे कि आपका जो चेहरा है ना एकदम शाइन करेगा, ग्लो करेगा, शीशे की तरह चमकेगा। तो सबसे पहले तो आपको ले लेना है किचन का ये दही, जो कि हर घर में, हर किचन में मौजूद रहता है। एक चम्मच के करीब आपको यहाँ पे दही लेना है। बड़ा चम्मच लीजिएगा, थोड़ा सा थिक दही लेंगे तो आपको लगाने में इजी रहता है। अगर थोड़ा सा लिक्विड हो जाता है तो फिर आपको पता ही है कि मैश बहुत ज़्यादा हो जाता है। और सर्दियों के मौसम में तो अगर कोई भी चीज़ आपके कपड़ों पे यहाँ वहाँ गिरेगी तो हमें ना यूज़ करने में भी कंफर्टेबल नहीं होता। और भाई इतनी ठंड में फिर कौन इतने बड़े स्यापे में पड़ जाए। तो आप बस थोड़ा सा थिक दही लीजिएगा। तो इस तरह से दही आपको ले लेना है। और अब देखिए इसमें आपको क्या ऐड करना है। देखिए ये जो रेमेडी है इसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड करके रखा हुआ है और बहुत ज़बरदस्त आपको रिजल्ट इससे मिलने वाला है। तो जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ उसी तरह से आपने भी यूज़ करना है। बहुत बार हम क्या करते हैं कि इंग्रेडिएंट्स को स्किप कर देते हैं या फिर वीडियो ही देखते रहते हैं, तो देखने भर से रिजल्ट नहीं मिलते हैं, आपको यूज़ भी करना होता है। और दही में ना कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि जो हमारी पिगमेंटेशन है, जो दाग धब्बे वो कैसे ख़त्म होंगे दही से, तो कैल्शियम इसमें भरपूर मात्रा में होता है। और मैक्सिमम हमें जो पिगमेंटेशन हो जाते हैं, दाग धब्बे हो जाते हैं, कैल्शियम आयरन की कमी की वजह से हो जाते हैं, या फिर प्रोटीन की जब आपकी स्किन में कमी होने लगती है तो आपकी स्किन की जो इलास्टिसिटी है वो धीरे धीरे से लूज होने लगती है, आपके चेहरे पे फाइन लाइन्स, रिंकल्स दिखना शुरू होते हैं। तो इसमें प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में होता है, तो आपके वो फाइन लाइन्स, रिंकल्स के लिए भी ये काम करेगा, एंटी एजिंग का भी काम करेगा और स्किन लाइटनिंग का भी काम करेगा। साथ ही जो दो चीज़ें हम इसमें ऐड कर देने वाले हैं तो उससे ही आपके चेहरे को एक नेचुरल मॉइस्चर देगा, मॉइस्चराइज रखेगा, सर्दियों में आपका चेहरा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो सबसे पहली जो चीज़ आपको इसमें ऐड करनी है वो देखिए, ये स्टेप नंबर वन हमारा चल रहा है। स्टेप टू के लिए भी मैं आपको यहाँ पे बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पे लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब आपने यहाँ पे शहद ले लेना है।
अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा फटता रहता है तो क्वांटिटी को आप शहद की थोड़ा सा और बढ़ा भी सकते हो। एक चम्मच के करीब आप यहाँ पे शहद ले सकते हैं, क्योंकि शहद जो है ना एक नेचुरल क्लींजर का भी काम करता है, साथ ही साथ आपकी स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज रखता है लॉन्ग टाइम के लिए। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जिन लोगों की अब ऑयली स्किन होगी वो सोचेंगे कि कहीं हमने शायद अपने चेहरे पे यूज़ कर लिया और हमारा चेहरा ज़्यादा ही चिपचिपा ना हो जाए, बहुत ज़्यादा ऑयली ना हो जाए, तो ऐसा नहीं होता है। आपके चेहरे को बिल्कुल भी चिपचिपा ऑयली नहीं करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं, तो आपकी स्किन को यंग और टाइट बनाता है। और जब आप कभी भी देखना शहद को चाहे ऐसे ही लगा के देखना अपने चेहरे के ऊपर, ऐसे थोड़ा सा लगाया, हाथ के ऊपर लगा के देखिए, फिर अपने चेहरे या हाथ को जहाँ भी आपने लगाया ना उसको वॉश कीजिए। आप देखोगे कि आपकी स्किन ना इतनी ज़्यादा स्मूथ हो जाती है, इतनी ज़्यादा क्लियर हो जाती है। आप, आपको ऐसा फील होगा कि पता नहीं भी मैंने बहुत ही बढ़िया सा मतलब कोई फेस वॉश का इस्तेमाल करके अपने चेहरे को धो लिया हो, एकदम क्लीन हो जाती है, कोई डर्ट नहीं रह जाती, कोई ऑयल नहीं रह जाता। आप आजमा सकते हो। और मैंने आपको पहले भी बोला है कि चीज़ों को पहले आजमाइए, देखिए, यूज़ कीजिए, जब आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तब उसको रेगुलर यूज़ में आप ला सकते हैं। तो ये शहद लिया हमने और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही के साथ। और सेकंड जो इंग्रेडिएंट हम लेंगे वो है आपका नींबू। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है, साथ ही होता है सिट्रिक एसिड। तो आपके चेहरे के दाग धब्बों को तो लाइट करता ही करता है, बल्कि आपके चेहरे को हाइड्रेट भी करता है। हम क्या कर सोचते हैं कि भाई सर्दियां हैं, जैसे सर्दियों के मौसम में हमें प्यास कम लगती है, लेकिन अगर आप पानी प्रॉपर नहीं पीते हो तो आपके चेहरे पे पिंपल्स होते हैं। सर्दियों के मौसम में भी पिंपल्स की समस्या हो जाती है, आपके बॉडी में हीट बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए मतलब हमें टाइम टू टाइम अपनी, जैसे हम अपनी पानी पीते रहते हैं, अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखते हैं, तो उसी तरह से स्किन को भी हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है। और सर्दियों में तब भी हमारा जो चेहरा है ना, बार बार मतलब ठंडी हवाएं टच करती हैं फेस को, तो हमारे स्किन जो है ना फिर ड्राई होता रहता है, फटता रहता है। तो अगर आप हाइड्रेशन का प्रॉपर ध्यान रखोगे तो आपकी स्किन जो है ना फटती नहीं है और बार बार जो आपकी स्किन फटती रहती है, ड्राई होती रहती है, वो समस्या भी आपको नहीं होगी। तो नींबू का रस आप ज़रूर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए इतना सा नींबू ये मैंने कट करके लिया हुआ था और इसके अंदर जितना भी रस था वो मैंने सारा का सारा यहाँ पे ले लिया है, लगभग आधी जैसी चम्मच के करीब। अब यहाँ पे सवाल रहेगा, कुछ लोग कहेंगे कि भाई हमको तो नींबू का रस जो है सूट करता ही नहीं है। देखिए, जब हम नींबू को डायरेक्टली आपने लिया इस तरह से नींबू को और इसको आप रगड़ना चालू कर दोगे अपने चेहरे के ऊपर, तब आपको वो समस्या होती है कि आपके चेहरे पे वो सूट नहीं करेगा, आपको पिंपल्स हो सकते हैं, एसिडिक होता है थोड़ा सा नींबू, जैसे मैंने बोला कि सिट्रिक एसिड इसमें भरपूर मात्रा में होता है, तो डायरेक्टली अगर आप लगाओगे तो आपको नुकसान होगा। लेकिन जब आप इसको दही के साथ मिक्स करके लगाओगे, दही भी ऐसे दो दिन रखोगे तो खट्टा हो जाता है, तो बस वैसा ही टेक्सचर होगा। ऐसा नहीं है कि आपको कुछ ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन फिर भी अगर किसी को ऐसा डाउट हो, लगता हो, तो पहले यहाँ पे अपने नेक एरिया पे लगा करके देखे, आपको सूट नहीं कर रहा है तो आप स्किप कर सकते हो। बस शहद के साथ आप यूज़ कीजिए, तब भी आपको बहुत अच्छे बेनिफिट मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि तब आपको बेनिफिट नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे नींबू को भी मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है यहाँ पे।
अब देखिए इसको लगाने का तरीका, बहुत यूनिक तरीका मैं बता रही हूँ, लेकिन इतना इफ़ेक्टिव है कि एंटी एजिंग का तो काम करेगा ही करेगा, स्किन लाइटनिंग का भी काम करेगा। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ऑयल स्किन रहती है, फटती रहती है, हर तरह की समस्या को ये ट्रीट करेगा, क्योंकि ये जो हमने अभी सॉल्यूशन तैयार कर दिया ना, अपने ही आप में एक मतलब जादुई सॉल्यूशन है। तो अब क्या करना है आपने, ये जी, ये दो रुपये वाला ये जो फिटकरी का टुकड़ा है, ये आपको मार्केट में बहुत इजीली मिल जाता है, या फिर आपके घर पे जेंट्स लोग दाढ़ी बनाते हैं उनकी किट में मिल जाएगा, वहाँ से आपको लेना है। इसी तरह से इसका पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो आप बना सकते हो, पाउडर बना सकते हो, तो उसको इसी में मिक्स करके यूज़ कर सकते हो। लेकिन क्या होता है, बहुत बार हम पाउडर जब बनाते हैं ना इसका, तो आप थोड़ा सा तोड़ करके पाउडर बना करके देखिएगा, जिसके क्रिस्टल होंगे अगर अच्छी तरह से उसका फाइन पाउडर नहीं बना होगा तो जैसे कांच होता है ना, कांच होता है, उसको अगर आप अपने चेहरे पे या कहीं पर भी लगेगा तो कितना खुरदरा होता है, वहाँ पे स्क्रैच जैसा हो जाएगा, रेडनेस हो जाएगी। सेम उसी तरह से इसके साथ भी होता है। तो ये बिल्कुल वैसे ही कांच के कण की तरह होता है। अगर आप फिर उसको रगड़ोगे, मान के चलो इसको आप दही के साथ मिक्स किया है, अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो पाया है, इसमें डिजोल्व नहीं हो पाया है, तो आप अपने चेहरे पे जब इसको रब करोगे तो आपके चेहरे पे रैशेज हो सकते हैं, रेडनेस आ सकती है और पिंपल्स हो जाएँगे। जब हमारी बार बार हम किसी चीज़ को रगड़ते हैं तो इन्हीं सब चीज़ों की वजह से तो होता है। तो आपको अपनी स्किन को नुकसान नहीं करना है, इसलिए मैं आपको बहुत सिंपल सा वे बता रही हूँ कि इस तरह से आप यूज़ कीजिएगा, आपको कितना सॉफ्ट होता है। आप ऐसे टच करके देखिएगा फेस के ऊपर, बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट होता है और आप इस तरह से यूज़ करेंगे कोई नुकसान नहीं। जेंट्स लोगों को देखा होगा आपने, कटवट लगता है तो फटाफट से उस एरिया पे इसको मतलब लगा देते हैं और डायरेक्टली लगाते हैं, ऐसे पानी में डिप करके इस तरह से लगाते हैं, तो एकदम से जो ब्लड फ्लो होता है वो बंद हो जाता है। तो इस तरह से बहुत इफेक्टिवली ये काम करता है, बहुत जादुई चीज़ है ये, मतलब आप ऐसा समझ सकते हो कि जादू का टुकड़ा है आपकी स्किन के लिए, आपकी खूबसूरती के लिए। अगर पचास की उम्र है ना और तीस के दिखना चाहते हो तो आप इस फिटकरी को गुलाब जल के साथ बस इस तरह से लिया और गुलाब जल इसके ऊपर लगा करके इस तरीके से अपने चेहरे पे लगाना शुरू कर दीजिए। बस दो मिनट के लिए मसाज करके छोड़ के थोड़ी सी देर के लिए छोड़ें, फिर ठंडे पानी से चेहरे को धोएँ। आप देखोगे कि कुछ ही दिनों में आपकी जो स्किन आपको खुद फ़र्क महसूस होगा। ऐसा नहीं कि मैं बोल रही हूँ तो। बाकी ये जो सॉल्यूशन हमने बनाया है ये तो मतलब अपने आप में जादुई सॉल्यूशन है ही। बाकी इसके साथ जब हम इसे यूज़ करेंगे, जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ, इस तरह से आप यूज़ करोगे, आप खुद ब खुद देखना कि आपकी स्किन पे ये क्या फ़ायदा देता है। तो अब ये देखिए इस तरीके से आपने लेना है इसको। पहले अपने चेहरे को अच्छी तरह से वॉश कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे फेस वॉश करके ही बैठी हुई होती हूँ। कोई भी चीज़ जो है ना आपको गंदे फेस पे यूज़ नहीं करनी चाहिए, मेकअप वाले फेस पे तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मेकअप में भी स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं, वो छोटे छोटे पार्टिकल्स जो है ना आपके पोर्स के थ्रू आपकी स्किन के अंदर की लेयर्स तक चले जाते हैं और वही फिर बाद में ब्लैक एंड वाइट का रूप लेते हैं और भी बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती है। तो इतना रिस्क नहीं लेना, मैं आपको डिटेल में इसलिए समझाती हूँ ताकि आप बिल्कुल भी गलती ना करें और जो रेमेडी मैंने बताई होती है उसका सही रिजल्ट आप तक पहुँचे। तो इस तरह से हम लेंगे इसको और अपने चेहरे पे पहले तो अच्छी तरह से अपने फिंगर की टिप, फिंगर टिप्स की मदद से अच्छे से इस तरह से मसाज कर लेंगे।
और फिर देखिए फिर क्या करना है आपने, ये जो फिटकरी का टुकड़ा आपने ले रखा है, इसकी तरह से इसकी मदद से फिर आपने इस तरह से इसको देखिए इस तरह से मसाज करना है। तो इसके जो गुण हैं, इसके जो फ़ायदे हैं, वो आपको इस दही के साथ मिक्स होकर के आपकी स्किन के अंदर जब ये जाएगा, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आपकी स्किन में ना कितने बदलाव आएँगे। मेरे बोलने से आप तीन दिन के लिए आप ये काम करके देखिएगा। ये देखिए बिल्कुल मतलब जैसे शीशे की तरह चमक रही हो स्किन, तो इसी तरह के रिजल्ट आपके सामने होंगे। दो दिन आप लगातार यूज करके तो देखिए मेरे बोलने से, फिर आपको खुद ब खुद पता चलेगा। बस इतना सा काम आपने करना है और ये तो आप चलते फिरते कभी भी कर सकते हो। जिन लोगों को रहता है कि हमारे पास टाइम बिल्कुल भी नहीं होता, तो एक तो ये उपाय कर लेना है आपने। एंड फिर फिर इसके बाद देखिए इसको फिटकरी को अच्छी तरह से वॉश करके आप दोबारा रख लीजिएगा, क्यों बस इतना सा ही आपने करना है। डेली कर, कर सकते हो, जब भी आपको टाइम लगे, सुबह शाम, जब भी आप कंफर्टेबल हो उस टाइम पे आप इसे यूज़ कर सकते हो। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने दिन में करना है, रात में करना है। रात को मैं इसलिए ज़्यादा बोलती हूँ क्योंकि देखिए कोई भी नेचुरल चीज़ें आप अपने चेहरे पे लगाते हैं तो उनको टाइम देना चाहिए ताकि आपकी स्किन के अंदर की लेयर्स तक पहुँच पाएँ, अपनी जो न्यूट्रिशन है, अपनी जो पोषक तत्व हैं वो आपकी स्किन को वो दे सके। तो हम क्या करते हैं कि पहले रेमेडी करते हैं, दस मिनट बाद अपने चेहरे को लग जाते हैं, फिर साबुन फेस वॉश की मदद से धोने, तो उसके साथ वो जो चीज़ हमने लगाई होती है वो भी निकल जाती है। यहीं पर हम गलती करते हैं। तो रात का समय ऐसा होता है कि हमने कोई रेमेडी करी, बेशक नॉर्मल वाटर से चेहरे को धो लिया, लेकिन फिर भी वो जो चीज़ें हैं वो आपकी स्किन की लेयर्स के अंदर होंगी और मतलब डीपली काम करेगी। रात को आपकी जो स्किन है ना वो खुद को रिपेयर करने का काम करती है। और अगर आपने कुछ इस तरह से अपनी अच्छी सी स्किन केयर कर रखी है ना तो और भी ज़्यादा आपको अच्छा बेनिफिट मिलता है। तो इसलिए मैं रात के टाइम बोलती हूँ, बाकी नहीं है जिसके पास टाइम वो दिन में भी कर सकता है। तो ये काम आपने कर लेना है, ये हमारा स्टेप वन है। एंड स्टेप टू के लिए देखिए आपको क्या करना है। अब बहुत ज़बरदस्त चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, ये है चावल का आटा। चावल का आटा ना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारी स्किन के लिए। स्टार्च इसमें भर भर के पाया जाता है, जो कि एंटी एजिंग का भी काम करता है, स्किन लाइटनिंग का भी काम करता है। आपने ये सुन ही रखा होगा, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है ही नहीं कि चावल का आटा हमारी स्किन के लिए मतलब एक वरदान की तरह होता है। तो यहाँ पे आपको ले लेना है चावल का आटा। देखिए आधी जैसी चम्मच के करीब मैं चावल का आटा ले रही हूँ। और सेकंड जो चीज़ आपने लेनी है वो लेना है आपको मेथी दाना। मेथी दाना इतना फ़ायदेमंद होता है ना हमारी स्किन के लिए, मैं आपको बता भी नहीं सकती। आप थोड़ा सा नेट पे सर्च करना, गूगल पे, बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। जिन लोगों को फाइन लाइन्स, रिंकल्स की समस्या हो रही है, पचास की एज हो रही है लेकिन चेहरा इतना ज़्यादा डल नज़र आ रहा है, या तीस की एज में भी कईयों का चेहरा ना ऐसा लगता है जैसे वो पचास साल के हैं, इतनी मतलब केयर नहीं करते स्किन की, अपना झुर्रियाँ पड़ना शुरू हो जाती है, डल सा चेहरा हो जाता है। तो आप मेथी दाना को अगर रेगुलरली दही के साथ मिक्स करके लगाना शुरू कर देते हो ना, आप खुद डिफरेंस देख पाओगे। ये जो जितनी भी चीज़ें आज मैंने इस रेमेडी में यूज़ की हैं ना, लगभग तीन चार चीज़ें ही ली होंगी, तो ये सब की सब हमारी स्किन के लिए एक मतलब एक वरदान की तरह है। तो आप इस तरीके से इसको लगाइएगा। आधी चम्मच मैंने मेथी दाना की ली और आधी चम्मच मैंने ली इसकी चावल के आटे की। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके एक पेस्ट बन जाता है और इस पेस्ट को फिर हमने इस तरह से अपने चेहरे पे लगाना है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल रहते हैं तो वो यहाँ पे इसको बहुत ही क्लीनली, बहुत ही सफाई से, ताकि आपकी आंखों के अंदर ना जाए, लगा सकते हैं। आप खुद देखोगे कि ये कुछ ही दिनों में आपके जो डार्क सर्कल है ना वो बिल्कुल गायब हो जाते हैं। तो इस तरह से आपने इसको लगाना है बहुत ही बढ़िया तरह से अपने चेहरे के ऊपर और फिर इसको छोड़ देना है कुछ देर के लिए, 10-15 मिनट, जब तक ये खुद से सूखता नहीं है। एंड उसके बाद फिर आप अपने चेहरे को नॉर्मल वाटर से या फिर गुनगुने पानी से, क्योंकि ठंड हो रही है हमारे यहाँ पे तो हो रही है भाई, बाकी पता नहीं मेरे को, तो आपने गुनगुने पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इस, इससे आपने अपने चेहरे को धो लेना है और जब चेहरे को धो लोगे उसके बाद आपने वापस से अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना है। जो भी आप मॉइस्चराइजर यूज़ करते हैं या फिर एलोवेरा जेल ले लीजिएगा या फिर बादाम बादाम रोगन सर्दियों के मौसम में अपने पास रखिएगा, बहुत इफेक्टिवली काम करता है। या फिर आप कोकोनट ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोकोनट ऑयल भी हमारी स्किन के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो वो आपको लगा लेना है। बात करें रिजल्ट की,
जैसे ही आप फेस पैक अपने चेहरे से रिमूव करोगे तो स्किन आपकी शीशे की तरह चमकेगी। लाइव रिजल्ट आप देख सकते हैं।